महा भारत का एक ज्यान बर्धक प्रसंद, अर्जुन और हनुमान का मिलन महा भारत के युग में, जब अर्जुन श्री कृष्ण के मार्क दर्शन में आत्म बोध और सत्य की खोज कर रहे थे, उन्होंने एक बार हनुमान जी से मिलने की इच्छा जताई. भगवान हनुमान जो श्री राम के परम्भक्त और महाबली थे, उन्होंने अर्जुन की भक्ती और निष्ठा को परखने का निर्णय लिया. कथा का प्रारंध एक दिन अर्जुन नदी के किनारे बैठे हुए थे. अचानक उनके सामने एक वानर प्रकट हुआ. वह वानर और कोई नहीं बलकिस्वय हनुमान जी थे, जो एक साधारन वानर का रूप धारन किये हुए थे. वानर ने अर्जुन से कहा, हे वीर, सुना है, तुम महान धनुर्धर हो, लेकिन क्या तुम्हारी धनुर्विद्या से यह पुल बना सकते हो, अर्जुन ने उत्तर दिया. हाँ, मैं अपने बानों से ऐसा पुल बना सकता हूँ, जो किसी भी प्रकार से कमजोर नहीं होगा. पुल का निर्मान अर्जुन ने अपनी धनुर्विद्या का प्रयोग करके बानों से पुल बनाया. हनुमान जी ने उसे परखने के लिए भारी कदम रखकर पुल को तोड़ने का प्रयास किया पुल तूट गया और अर्जुन निराश हो गए श्रीकृष्ण का प्रकट होना उसी समय श्रीकृष्ण प्रकट हुए और अर्जुन को समझाया कि सत्य और समर्पण ही असली शक्ती है उन्होंने अर्जुन से कहा कि अगर सच्चे हृदय से समर्पण और आस्था हो तो असंभव को भी संभव बनाया जा सकता है हनुमान जी ने अपने असली रूप में प्रकट होकर अर्जुन को सच्चाई और भक्ती का पाठ पढ़ाया उन्होंने अर्जुन को आशिरवाद दिया और कहा कि युद्ध के समयवे उनके रत के धोच पर विराजमान रहेंगे जिससे अर्जुन को शक्ती और साहस मिलेगा इस कथा से हमें यह सिखने को मिलता है कि भक्ती समर्पन और आस्था ही असली शक्ती है चाहे कितनी भी महान योग्यता हो सच्ची निष्ठा और भगवान की क्रिपा से ही सब कुछ संभव है अज के इस वीडियो में बस इतना ही मुझे आशा है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको हमारा यह प्रयास अच्छा लगा तो क्रिपिया इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले आपके सहयोग और समर्थन के बिना हम यहां तक नहीं पहुँच पाते आपके लाइक, कमेंट्स और शेयर हमें और भी बहतर कंटेंट बनाने के लिए प्रेरित करते हैं अगर आपके पास कोई सुझाव है या आप किसी विशेश विशेपर वीडियो देखना चाहते हैं तो कृपिया नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं हमारे चैनल पर आने वाले दिनों में और भी मज़ेदार और ग्यानवर्धक वीडियो आने वाले हैं इसलिए बेल आइकन को भी जरूर दबाएं ताकि आपको हर नए वीडियो की नॉटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके धन्यवाद दोस्तों फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए खुश रहें स्वस्थ रहें और सीखते रहें जय है